हेलो स्टूडेंट्स, आज की इस video में हम सेकेंड ईयर केमिस्ट्री का जो फर्स्ट चैप्टर हमने स्टार्ट किया था उसका सेकेंड लेक्चर कवर करने वाले हैं और इसमें हम पढ़ने वाले हैं Ionization Energy. तो जो ग्रुप ट्रेंड्स हम डिस्कस कर रहे थे, एक्चुअली ग्रुप ट्रेंड्स क्या हैं, पीरियडिक टेबल के अंदर ग्रुप में नीचे जाने से जो प्रॉपर्टीज़ में चेंजिंग आती है, जो वेरिएशन आती है प्रॉपर्टीज़ में, उन्हें हम ग्रुप ट्रेंड्स कहते हैं। तो डिफरेंट तरह की प्रॉपर्टीज़ के अंदर डिफरेंट तरह से वेरिएशन आ रही होती है। तो अब हम आज डिस्कस करेंगे एक और नया ग्रुप ट्रेंड जिसके अंदर हम Ionization Energy को डिस्कस करेंगे कि Ionization Energy एक ग्रुप में, पीरियडिक टेबल के ग्रुप में नीचे जाने से जो है वो बढ़ती है या कम होती है और इसकी क्या-क्या प्रॉपर्टीज़ जो है वो चेंज होती हैं एलिमेंट्स में। तो आइए आज के इसके टॉपिक को स्टार्ट करते हैं और इसके साथ-साथ आज हम एक और भी टॉपिक पढ़ेंगे जो है electronegativity. तो जो लोग नए हैं इस चैनल पे, हमने इसका फर्स्ट लेक्चर कवर कर लिया है। अगर आपने नहीं देखा तो हमारे चैनल पे जाके इसका फर्स्ट लेक्चर देख सकते हैं। उसमें हमने पीरियडिक टेबल को एक्सप्लेन किया है और एटॉमिक रेडियस जो कि हमारा फर्स्ट ग्रुप ट्रेंड था उसको भी हमने डिस्कस किया है। तो वो video जाके आप हमारे चैनल पे देख सकते हैं। अब आते हैं Ionization Energy पे। Ionization Energy क्या है? It is the energy needed to remove an electron from the natural atom from its outermost shell. तो किसी भी एटम में से उसके आउटर मोस्ट शेल, जिसे हम वैलेंस शेल कहते हैं, उसके वैलेंस शेल में से एक इलेक्ट्रॉन को रिमूव करने के लिए एक एनर्जी चाहिए होती है। उस एनर्जी को हम Ionization Energy कहते हैं। Ionization Energy एक्चुअली क्या है? अगर हमारे पास यहाँ पर देखें एक एटम है जो कि है, जिसके अंदर हमारा फर्स्ट शेल जो है इसके अंदर दो इलेक्ट्रॉन हैं, सेकंड शेल के अंदर टोटल एट इलेक्ट्रॉन्स यहाँ पर मौजूद हैं, क्योंकि सेकंड शेल के अंदर एट इलेक्ट्रॉन्स आते हैं। तो अब इसके अंदर हमें इसका एक, जो है वो एक इलेक्ट्रॉन रिमूव करना है, एक इलेक्ट्रॉन इस एटम से बाहर निकालना है। तो अब हमें क्या करना होगा, इसको एनर्जी देनी होगी। एनर्जी हम किसी भी फॉर्म में देख सकते हैं, यहाँ पर हीट एनर्जी हम दे रहे हैं। तो एनर्जी इसको जितनी देंगे उससे ये जो है वो एक इलेक्ट्रॉन रिमूव हो जाएगा। तो जिसकी जितनी एनर्जी इसको एक इलेक्ट्रॉन को रिमूव करने के लिए चाहिए है, इसे हम Ionization Energy कहते हैं। ये हर एलिमेंट की अलग-अलग Ionization Energy होती है और उन्हें अलग-अलग तरह से जितनी उनकी रिक्वायरमेंट होती है उतनी उन्हें एनर्जी देनी पड़ती है ताकि एक इलेक्ट्रॉन रिमूव हो सके। तो it is the energy needed to remove one an electron from the natural atom from its outermost shell. तो किसी भी एटम में से एक इलेक्ट्रॉन को रिमूव करने के लिए जो एनर्जी उसे उस एटम को देनी है, उस एनर्जी को हम Ionization Energy कहते हैं। इसकी वैल्यू जो है ये डिफरेंट होती है हर एलिमेंट के लिए। अगर वो कार्बन के एलिमेंट है तो उसके लिए डिफरेंट होगी, अगर वो क्लोरीन का एलिमेंट है तो उसके लिए डिफरेंट होगी। तो जितनी उसकी रिक्वायरमेंट है उतनी एनर्जी देने पर ही उसका एक इलेक्ट्रॉन वहाँ से उसके शेल से रिमूव होता है।
तो यहाँ पर एक एग्जांपल है पोटेशियम का। पोटेशियम जैसा कि फर्स्ट ए ग्रुप से है तो इसके लास्ट शेल के अंदर एक इलेक्ट्रॉन होता है। तो अब इस एक इलेक्ट्रॉन को रिमूव करने के लिए हमें इसको एनर्जी देनी होगी और अब यहाँ पर हमने हीट दी है, इसको हीट की एडिशन जब की गई तो इसके अंदर यहाँ पर देखें पोटेशियम पर एक पॉजिटिव चार्ज आ गई है और यहाँ पर इसने एक इलेक्ट्रॉन जो है वो रिमूव कर दिया है। तो एक इलेक्ट्रॉन को रिमूव करने के लिए इसको जितनी हीट हमने दी है, इस हीट को Ionization Energy कहेंगे, Ionization Energy ऑफ पोटेशियम। तो पोटेशियम की जो Ionization Energy है उसकी वैल्यू अलग होगी और हर एलिमेंट की अपनी एक वैल्यू होती है Ionization Energy की। वहाँ तक पहुँचने के बाद वो एलिमेंट जो है वो एक इलेक्ट्रॉन लूज़ करता है। अब इसका यूनिट क्या है Ionization Energy का, क्योंकि ये एनर्जी है तो इसका यूनिट वही सेम एनर्जी का होगा। इसका यूनिट है किलो जूल पर मोल या फिर किलो कैलोरीज पर मोल। तो ये इसका यूनिट है। अब हम इसके ग्रुप ट्रेंड पर आते हैं कि इसके ग्रुप में अंदर आने से, ग्रुप के अंदर डाउनवर्ड जाने से क्या चेंजिंग आती है। तो अब यहाँ पर देखें, एक हमने यहाँ पर फार्मूला लिखा है, elect-, ionization energy is directly, indirectly proportional to number of shell. मतलब जितने नंबर ऑफ शेल्स बढ़ते जाएंगे उतनी Ionization Energy कम होगी। तो नंबर ऑफ शेल कैसे बढ़ते हैं? एक ग्रुप में डाउनवर्ड जाने से नंबर ऑफ शेल बढ़ते हैं, क्योंकि हमने देखा था कि हमारे पास जो है वो एक ग्रुप में अगर हम डाउनवर्ड जाएं तो हमारे नंबर ऑफ शेल्स बढ़ जाते हैं, क्योंकि फर्स्ट पीरियड के अंदर जो नंबर ऑफ शेल होंगे वो एक होगा, सेकंड पीरियड के अंदर नंबर ऑफ शेल टू होंगे, थर्ड पीरियड के अंदर नंबर ऑफ शेल जो है वो थ्री होंगे, फोर्थ पीरियड के अंदर फोर नंबर ऑफ शेल्स होंगे। तो ऐसे जैसे ही हम नीचे जा रहे हैं तो नंबर ऑफ शेल्स भी बढ़ते जा रहे हैं। तो ऐसे ही जैसे अगर नंबर ऑफ शेल बढ़ते जाएंगे तो क्या होगा, Ionization Energy जो है वो कम होती जाएगी, डिक्रीज़ होती जाएगी। तो अब यहाँ पर इसमें ग्रुप ट्रेंड में देखते हैं, सबसे पहले जो हमारे पास ग्रुप है वो है वन ए एंड टू ए। तो वन ए और टू ए जिसे, जिन्हें हम अल्कली मेटल्स और अल्कलाइन अर्थ मेटल्स कहते हैं, जो वन ए ग्रुप है इसको अल्कली मेटल्स और सेकंड ए ग्रुप जो है इसको अल्कलाइन अर्थ मेटल्स कहा जाता है। तो इनके अंदर क्या होता है, अगर हम ग्रुप में नीचे जाएं, डाउनवर्ड जाएं, तो ionization energy of group one A and two A decreases downward in a group. तो इसकी Ionization Energy जो है वो डिक्रीज़ होती है, कम होती है। अगर हम इसमें देखें तो सबसे पहले जो एटम है हाइड्रोजन, तो हाइड्रोजन की जो Ionization Energy होगी उससे कम होगी लिथियम की, और लिथियम से कम होगी सोडियम की हाइड्रोजन जो Ionization Energy है वो। तो उसके बाद पोटेशियम की जो है वो सोडियम से कम होगी Ionization Energy, और रुबिडियम की पोटेशियम से कम होगी। तो जैसे हम नीचे जाएंगे तो इनकी Ionization Energy डिक्रीज़ होती जाएगी, कम होती जाएगी।
और इस साइड पे अगर आप यहाँ से दूसरे ग्रुप्स की बात करें तो यहाँ पर भी सेम होगा। बोरॉन की जो Ionization Energy है उससे एल्यूमिनियम की कम होगी और एल्यूमिनियम से गैलियम की कम होगी। तो ऐसे ग्रुप में डाउनवर्ड जाने से Ionization Energy कम होती है। Because as the number of shell increases, the distance between nucleus and electron increase, uh, the attractive forces between them uh, decrease. तो अब यहाँ पर क्या हो रहा है, जैसे ही हम ग्रुप में डाउनवर्ड जाते हैं तो वहाँ पर नंबर ऑफ़ शेल जो है वो इंक्रीज़ हो जाते हैं। मतलब हमने आपको बताया कि नंबर ऑफ़ शेल्स जो है वो ग्रुप में डाउनवर्ड जाने से ज़्यादा नंबर ऑफ़ शेल्स होते हैं नीचे वाले एलिमेंट्स में। तो जैसे नंबर ऑफ़ शेल्स बढ़ बढ़ते जाते हैं तो वैसे न्यूक्लियस और इलेक्ट्रॉन्स के बीच में जो डिस्टेंस है वो बढ़ जाता है, क्योंकि जितने ज़्यादा नंबर ऑफ़ शेल्स होंगे उतना एटम का रेडियस बड़ा होगा, और रेडियस मतलब ये है कि न्यूक्लियस से इलेक्ट्रॉन तक का डिस्टेंस बढ़ जाएगा। और देखें न्यूक्लियस जो है यही अट्रैक्ट करता है इलेक्ट्रॉन को, इलेक्ट्रॉन के ऊपर जो अट्रैक्शन फोर्सेस लगती हैं वो न्यूक्लियस की वजह से लगती हैं। तो अगर न्यूक्लियस दूर होगा तो अट्रैक्टिव फोर्सेस जो है वो बहुत ही कम हो जाएंगी, डिक्रीज़ हो जाएंगी। तो इसीलिए it is easier to remove an electron with less ionization energy. तो जैसे ही अट्रैक्टिव फोर्सेस कम होंगी तो उसे रिमूव करना ईजी हो जाएगा और Ionization Energy कम हो जाएगी। तो अब यहाँ पर क्या हो रहा है, अगर न्यूक्लियस और इलेक्ट्रॉन के बीच में डिस्टेंस ज़्यादा है तो Ionization Energy कम होगी, क्योंकि इलेक्ट्रॉन को रिमूव करना इजी हो जाएगा। दूसरा हमारे पास जो ग्रुप है थ्री ए ग्रुप, इसके अंदर देखें इसके अंदर क्या हो रहा है, Ionization Energy जो है वो डिक्रीज़ हो रही है। इसके अंदर भी Ionization Energy जो है वो वो डिक्रीज़ होती है डाउनवर्ड, मतलब ग्रुप में नीचे जाने से Ionization Energy डिक्रीज़ होती है, कम होती है। तो जैसे हमने फर्स्ट ए ग्रुप में देखा वैसे ही हमारे पास इसी ग्रुप में सेम होता है। तो अब इसके अंदर कुछ एक्सेप्शन भी है। तो जैसे ही हम ग्रुप में डाउनवर्ड जाते हैं तो जो Ionization Energy है वो कम होती है, डिक्रीज़ होती है, लेकिन यहाँ पर कुछ ऐसे केसेस आ गए हैं जिनमें ये डिक्रीज़ नहीं हो रही बल्कि इंक्रीज़ हो रही है। तो अब यहाँ पर एल्यूमिनियम देखें, एल्यूमिनियम के बाद आता है गैलियम। तो एल्यूमिनियम के बाद गैलियम आता है तो मतलब एल्यूमिनियम की जो Ionization Energy है उससे कम होनी चाहिए गैलियम की, लेकिन यहाँ पर क्या हो रहा है, गैलियम की जो Ionization Energy है ये ज़्यादा हो रही है, एल्यूमिनियम से ज़्यादा है। तो यहाँ पर ये एक एक्सेप्शन है। और दूसरी भी यहाँ पर एक्सेप्शन है कि यहाँ पर इंडियम है और टेल्यूरियम है। तो टेल्यूरियम और इंडियम यहाँ पर देखें, इंडियम जो है ये टेल्यूरियम से पहले आता है तो इसकी Ionization Energy इससे ज़्यादा होनी चाहिए, लेकिन यहाँ पर ज़्यादा किसकी है, टेल्यूरियम है, टेल्यूरियम की ज़्यादा है, तो मतलब यहाँ पर ये दूसरी एक्सेप्शन है। तो इस थ्री ए ग्रुप में आप देखें तो एल्यूमिनियम की जो Ionization Energy है ये गैलियम से ज़्यादा होनी चाहिए, लेकिन यहाँ पर क्या है, ये गैलियम से कम है। और यहाँ पर गैलियम की जो इंडियम की जो Ionization Energy है ये ज़्यादा होनी चाहिए टेल्यूरियम से, लेकिन टेल्यूरियम की ज़्यादा है, तो मतलब ये दो एक्सेप्शन है। बाकी जो Ionization Energy है वो डाउनवर्ड ग्रुप डिक्रीज़ होती है, कम होती है।
उसके बाद हम देखते हैं ionization energy of four A group. तो जो फोर ए ग्रुप है इसकी Ionization Energy के अंदर क्या चेंजिंग आती है। Ionization energy decrease downward from top to bottom. अगर हम ऊपर से नीचे तक जाएं तो डाउनवर्ड जाने पर इसकी Ionization Energy डिक्रीज़ होती है और इसके अंदर भी कुछ एक्सेप्शन हैं जहाँ पर ये डिक्रीज़ नहीं होती। तो अब यहाँ पर हमारे पास टिन आता है और लेड आता है। टिन की जो Ionization Energy है वो लेड से कम होती है, तो लेड से कम होती है लेकिन यहाँ पर कम नहीं होनी चाहिए, ये एक एक्सेप्शन है क्योंकि टिन जो है ये इससे लेड से ऊपर आता है। अगर टिन लेड से ऊपर आता है तो इसकी जो Ionization Energy है वो ज़्यादा होनी चाहिए, लेकिन यहाँ पर लेड की जो है Ionization Energy ज़्यादा है तो इसका मतलब ये एक एक्सेप्शन है। बाकी जो है वो डाउनवर्ड ग्रुप में नीचे जाने से Ionization Energy जो है वो डिक्रीज़ होती है, कम होती है। अब हम आते हैं लास्ट के ग्रुप्स में। लास्ट के जो ग्रुप्स हैं five A, six A and seven A, eight A, जो ये चार ग्रुप्स हैं इनमें वही सेम आती है जैसे कि हमारे पास फर्स्ट ए और सेकंड ए ग्रुप में थी। यहाँ पर नीचे जाने से जो है वो डिक्रीज़ होती है Ionization Energy, क्योंकि वहाँ पर जो एटॉमिक रेडियस है और वहाँ पर नंबर ऑफ़ शेल्स जो हैं वो बढ़ जाते हैं, तो इसीलिए वहाँ पर Ionization Energy जो है वो डिक्रीज़ होती है, कम हो जाती है। तो वैसे ही जैसे अल्कली मेटल्स और फर्स्ट ए और सेकंड ए ग्रुप्स में हमने देखा था, तो वही सेम चीज़ यहाँ पर भी हो रही है। एक और ग्रुप ट्रेंड जो इस video में हमने पढ़ना है वो है electronegativity. Electronegativity क्या है और ये डाउनवर्ड द ग्रुप बढ़ती है या फिर कम होती है, ये आज की इस video में हम यहाँ से डिस्कस करने वाले हैं। It is a tendency of an atom to attract the shared pair of electron towards itself when involved in a chemical bond. तो electronegativity है क्या? इसका मतलब ये है कि केमिकल बॉन्ड जब बनता है दो एटम्स के बीच में, जब दो एटम्स कंबाइन होते हैं आपस में बॉन्ड बनाते हैं, तो वो बॉन्ड जो है वो दो तरह का होता है। आपने पढ़ा है बॉन्ड जो है वो या फिर आयोनिक बॉन्ड होता है या कोवेलेंट बॉन्ड होता है। आयोनिक बॉन्ड जब तब बनता है जब जो है वो इलेक्ट्रॉन की ट्रांसफ़र होती है, इलेक्ट्रॉन एक एटम से दूसरे एटम के अंदर ट्रांसफ़र हो जाता है। लेकिन कोवेलेंट बॉन्ड तब बनता है जब दो एटम्स इलेक्ट्रॉन को शेयर करते हैं और एक बीच में एक पेयर बनाते हैं। अगर एक जो एटम है वो एक इलेक्ट्रॉन देगा और दूसरा एटम दूसरा इलेक्ट्रॉन देगा, तो ये बीच में एक दूसरे को ये इलेक्ट्रॉन शेयर करते हैं और इसको हम जो है वो कोवेलेंट बॉन्ड कहते हैं। अब कोवेलेंट बॉन्ड के अंदर क्या होता है, एलिमेंट्स के अंदर एक एबिलिटी होती है, हर एलिमेंट की एक टेंडेंसी होती है कि वो अट्रैक्ट कर सकता है शेयर्ड पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन को। मतलब वो पेयर जो हमने शेयर किया है, जो एटम्स ने शेयर किया है, उसको वो अपनी तरफ खींचने की कोशिश करता है और उस खींचने की जो ताकत है, जो टेंडेंसी है, उसे हम electronegativity कहते हैं।
Electronegativity से हमें ये पता चलता है कि कौन सा एटम कितने जो है वो उसके अंदर कितनी ताकत है कि वो इन शेयर्ड पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स को अपनी तरफ खींच सके। अगर क्लोरीन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज़्यादा होगी तो ये इस शेयर्ड पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन को अपनी तरफ खींचने में कामयाब हो जाएगा और यहाँ से ये शेयर्ड पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन थोड़ा इसकी तरफ जाने लगेगा। लेकिन अगर हाइड्रोजन की ज़्यादा होगी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी तो ये shared pair of electron hydrogen की तरफ खींचा चला जाएगा। तो इस तरह से एक एटम की एक टेंडेंसी होती है कि वो अट्रैक्ट करता है शेयर्ड पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन को, जो इलेक्ट्रॉन का पेयर शेयर हो चुका है उसको वो अट्रैक्ट करता है अपनी तरफ। तो अब ये जो है वो एक मेजरमेंट है उस ताकत की कि वो कितना खींच सकता है उन इलेक्ट्रॉन्स के पेयर को। अब इसका यूनिट जो है वो कोई भी नहीं होता, ये ऐसे ही फाइंड की जाती है, अपने आप जो साइंटिस्ट हैं वो फाइंड करते हैं। तो डिफरेंट एलिमेंट्स की जो है वो हमें यहाँ पर मिल चुकी है। एक बुक के अंदर एक टेबल होगा, उसमें आप सब हर एलिमेंट की जो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी है वो देख सकते हैं। तो यहाँ पर एक रिलेशन है इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का नंबर ऑफ शेल से। तो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी जो है वो इनडायरेक्टली प्रोपोर्शनल है नंबर ऑफ शेल के या फिर रेडियस के, एटॉमिक रेडियस के। तो आर का मतलब है एटॉमिक रेडियस। अब नंबर ऑफ शेल्स जितने ज़्यादा बढ़ते जाएंगे, मतलब डाउन द ग्रुप अगर हम जाएंगे तो नंबर ऑफ शेल तो बढ़ते ही हैं, तो जितने नंबर ऑफ शेल ज़्यादा होंगे उतना ही इलेक्ट्रोनेगेटिविटी कम होगी उस एलिमेंट की। तो अगर हमारे पास लिथियम है तो लिथियम के अंदर जो इलेक्ट्रॉन जो शेल होते हैं वो एक शेल होता है, लेकिन सोडियम के अंदर सॉरी लिथियम के अंदर दो शेल होते हैं और सोडियम के अंदर तीन शेल होते हैं। तो सोडियम की जो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी होगी वो कम होगी लिथियम से, क्योंकि इसके अंदर जो शेल हैं वो ज़्यादा हैं और इलेक्ट्रोनेगेटिविटी जो है ये इनडायरेक्टली प्रोपोर्शनल है नंबर ऑफ शेल के। जितने ज़्यादा शेल होंगे उतनी ही कम होगी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी। तो एटॉमिक रेडियस की यही बात है कि जितने शेल ज़्यादा होंगे उतना ही एटॉमिक रेडियस ज़्यादा होगा, तो एटॉमिक रेडियस के भी ये इनडायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। अब हम देखते हैं कि ग्रुप के अंदर जो है वो ये इलेक्ट्रोनेगेटिविटी क्या शो करती है, कैसे ज़्यादा होती है या कम होती है। अब इलेक्ट्रोनेगेटिविटी के ग्रुप ट्रेंड्स को डिस्कस कर लें तो इसके अंदर सबसे पहले जो ग्रुप्स आते हैं वन एंड टू ग्रुप्स, जिन्हें हम अल्कली मेटल्स और अल्कलाइन अर्थ मेटल्स कहते हैं। तो अब इनके अंदर इलेक्ट्रोनेगेटिविटी के अंदर डाउन द ग्रुप क्या चेंजिंग आती है। Electronegativity of group one A and two A decreases from top to bottom as the atomic radius increase. तो एटॉमिक रेडियाई क्योंकि नीचे जाने से इंक्रीज़ होता रहता है तो इनकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिक्रीज़ होगी, क्योंकि एटॉमिक रेडियस के इनडायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है इलेक्ट्रोनेगेटिविटी।
अब ये ऐसा क्यों होता है? क्योंकि जो इलेक्ट्रॉन्स हैं वो न्यूक्लियस ही अट्रैक्ट कर रहा होता है। न्यूक्लियस के अंदर एक एबिलिटी होती है कि वो इलेक्ट्रॉन्स को अट्रैक्ट करता है अपनी तरफ। तो अगर यहाँ पर ये इलेक्ट्रॉन्स बहुत दूर होंगे, ज़्यादा शेल होंगे, एटॉमिक रेडियस बहुत बड़ा होगा, तो ये इलेक्ट्रॉन को न्यूक्लियस जो है इतना ज़्यादा इलेक्ट्रॉन को अट्रैक्ट नहीं कर पाएगा। तो इसीलिए यहाँ पर इलेक्ट्रोनेगेटिविटी कम हो जाती है। एटॉमिक रेडियस रेडियस के बढ़ने से इलेक्ट्रोनेगेटिविटी कम हो जाती है। And the shielding effect also increases. अब शील्डिंग इफेक्ट भी यहाँ पर बढ़ जाता है एटॉमिक रेडियस के बढ़ने से। शील्डिंग इफेक्ट क्या है? जैसे ही किसी एलिमेंट के अंदर, किसी एटम के अंदर उसका रेडियस बढ़ता है, तो सपोज़ यहाँ पर ये इसका एक दूसरा शेल है, इस शेल के अंदर ये इलेक्ट्रॉन पड़ा हुआ है। तो अब क्या होगा, यहाँ पर ये जो न्यूक्लियस है ये इस दूर वाले इलेक्ट्रॉन को इतना ज़्यादा अट्रैक्ट नहीं करेगा। बीच के अंदर कुछ और भी जो इलेक्ट्रॉन्स होंगे उनको अट्रैक्ट कर रहा होगा, तो बीच के अंदर कुछ और इलेक्ट्रॉन्स होंगे वो इसको डिस्टर्ब कर रहे होंगे इसको अट्रैक्ट करने से। तो इन इलेक्ट्रॉन्स की वजह से ये न्यूक्लियस इस इलेक्ट्रॉन को अट्रैक्ट नहीं कर पा रहा है। इस इफ़ेक्ट को हम शील्डिंग इफ़ेक्ट कहते हैं, जो बीच के अंदर कुछ इलेक्ट्रॉन्स की वजह से यहाँ पर रुकावट आ रही है इस इलेक्ट्रॉन को अट्रैक्ट करने में। इस रुकावट को हम शील्डिंग इफ़ेक्ट कहते हैं। तो यहाँ पर शील्डिंग इफ़ेक्ट भी इंक्रीज़ हो जाता है एटॉमिक रेडियस के बढ़ने से, क्योंकि नीचे वाले शेल्स में ज़्यादा इलेक्ट्रॉन्स पहले से ही होते हैं और दूर वाले शेल के अंदर इलेक्ट्रॉन, तो नीचे वाले शेल के इलेक्ट्रॉन्स की वजह से दूर वाले इलेक्ट्रॉन्स को ये न्यूक्लियस अट्रैक्ट नहीं कर पाता और इस इफ़ेक्ट को हम शील्डिंग इफ़ेक्ट कहते हैं। तो एक एटॉमिक रेडियस की वजह से और दूसरा ज़्यादा नंबर ऑफ़ शेल्स की वजह से और तीसरा शील्डिंग इफ़ेक्ट्स की वजह से जो है ये इलेक्ट्रोनेगेटिविटी कम हो जाती है बड़े बड़े एलिमेंट्स की। तो जैसे ही ग्रुप में अगर हम डाउनवर्ड जाएं तो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी कम हो जाती है। तो इस ग्रुप में अगर आप देखें तो हाइड्रोजन की जो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी होगी वो इस लिथियम से ज़्यादा होगी और लिथियम की जो है वो इस सोडियम से ज़्यादा होगी। तो जैसे नीचे जाएंगे तो कम होती जाएगी और यहाँ पर सीजियम की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी भी कम होगी इन एलिमेंट्स से। उसके बाद ग्रुप नंबर थ्री में देखें, थ्री ए ग्रुप में क्या हो रहा है, electronegativity decrease from boron to aluminium. Boron से लेकर एल्यूमिनियम तक जो है वो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिक्रीज़ होती है, कम होती है, जैसे कि इस ग्रुप में भी हो रहा था। And increase from gallium to tellurium, तो गैलियम से लेकर टेल्यूरियम तक जो है इलेक्ट्रोनेगेटिविटी फिर से बढ़ रही है। तो इसके अंदर कुछ हमें चेंजिंग देखने को मिल रही है। इसके अंदर क्या हो रहा है, सबसे पहले बोरॉन से लेकर एल्यूमिनियम तक जो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी है ये कम हो रही है, फिर से गैलियम से लेकर टेल्यूरियम तक जो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी है ये बढ़ती जा रही है। तो इसकी जो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी होगी वो इंडियम से ज़्यादा होगी और इसकी जो इसकी जो electronegativity होगी उस, उससे ज़्यादा टेल्यूरियम की होगी। तो यहाँ से बढ़ती जा रही है और एल्यूमिनियम की और यहाँ से बोरॉन की जो है वो एल्यूमिनियम से कम होगी, क्योंकि यहाँ से नीचे जाने से जो है वो कम हो रही है। तो इस तरह से electronegativity जो है बोरॉन से एल्यूमिनियम तक कम हो रही है और आगे जाकर गैलियम से टेल्यूरियम तक जो है ये बढ़ रही है। तो यहाँ से कुछ एक्सेप्शन आपको दिख रही है। उसके बाद increase in electronegativity is due to poor shielding effect of D and F blocks. अब आगे के जो एलिमेंट्स हैं जैसे कि गैलियम और इससे टेल्यूरियम, तो यहाँ से electronegativity बढ़ क्यों रही है, ये हमारे पास क्वेश्चन आता है। तो क्योंकि इनके अंदर एस और इनके अंदर डी और एफ ऑर्बिटल्स होते हैं, क्योंकि ये बड़े जो है वो बड़े एलिमेंट्स हैं तो इनके अंदर एस और एफ ऑर्बिटल होते हैं, सॉरी डी और एफ ऑर्बिटल ये बड़े ऑर्बिटल्स ये इनके अंदर होते हैं। और बड़े ऑर्बिटल्स की एक ख़ास बात ये है कि उनका शील्डिंग इफ़ेक्ट जो है ये कम होता है, तो इनका शील्डिंग इफ़ेक्ट कम होता है, तो इसी वजह से इनके शील्डिंग इफ़ेक्ट के कम होने की वजह से इनकी electronegativity बढ़ जाती है। तो इनका शील्डिंग इफ़ेक्ट यहाँ पर क्या है, पुअर होता है। अब लास्ट के जो ग्रुप हैं इनको देख लें, ग्रुप नंबर फोर ए से लेकर एट ए तक। तो इन ग्रुप्स के अंदर क्या होता है, जैसे फर्स्ट ग्रुप के अंदर होता है वही होता है, इलेक्ट्रो जो electronegativity है वो डिक्रीज़ होती है down the group due to same reason, जो इसका रीज़न था। क्या रीज़न था? एटॉमिक रेडियस, शील्डिंग इफेक्ट और नंबर ऑफ शेल्स। तो इनकी वजह से क्या हो रहा है, इनकी electronegativity डाउन द ग्रुप कम हो रही है। तो ये ये था आज का लेक्चर। आज हमने दो ग्रुप ट्रेंड्स को डिस्कस किया, एक था electronegativity और दूसरा हमारे पास था Ionization Energy. तो उम्मीद है ये आज के जो ग्रुप ट्रेंड्स हैं ये आपको क्लियर हो गए होंगे। कोई भी क्वेश्चन हो तो आप कमेंट के अंदर पूछ सकते हैं। और thank you so much for watching. मिलते हैं नेक्स्ट video में, और नेक्स्ट video में हम इसके नेक्स्ट जो ग्रुप ट्रेंड्स होंगे उनको डिस्कस करेंगे। Thank you so much for watching.